तो दोस्तों देखिए ये कितने बड़े
गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कल रात को हमने एक स्नेक रेस्क्यू किया सुभाष नगर एरिया से। और ये सांप कौन सा है आप आने वाले आ, मतलब अभी कुछ देर बाद हम आपको दिखाएंगे भी, बताएंगे भी। इस बार गेस आपको करना है कि ये कौन कौन सा सांप है। और बहुत इंटरेस्टिंग कहानी रही इस सांप सांप को निकालने में। आ, बहुत क्लोज एनकाउंटर था और ख़तरनाक हो भी सकता था। तो आइए इस सांप सांप को पहले निकालते हैं, देखते हैं कि ये कौन सा सांप है और उसके बारे में डिटेल हम उसके बाद आपसे चर्चा करेंगे।
तो दोस्तों देखिए ये कितने बड़े साइज़ का Russell's Viper है और ये मेरे ख्याल में अभी तक हमारे द्वारा किया गया सबसे बड़ा रेस्क्यू होगा Russell's Viper का। ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा है दोस्तों, अब तक का हमारे द्वारा किया गया रेस्क्यू रेस्क्यूड Russell's Viper में ये सबसे बड़ा है। और लिटरली दोस्तों घबराहट एक महसूस होती ही है जब आप किसी इतने बड़े साइज़ के वाइपर से डील करते हैं। ये साढ़े तीन फीट से ज़्यादा लंबा होगा दोस्तों। और मैं अमित ने इसे जस्ट टेल से थोड़ा सा होल्ड किया हुआ है और इसका वेट हमने किया था दोस्तों, दिखा नहीं पाए क्योंकि उस समय ये बैग से हम बैग में चूँकि इसको नहीं डाला था हमने, एक डब्बे में डाला था, तो 3.25 यानी कि दो तीन किलो 250 ग्राम के आसपास कुछ इसका वेट आया है। तो ये बहुत ही ज़्यादा है दोस्तों Russell's Viper के जो एक्चुअल में एवरेज साइज़ के मिलते हैं हमको। अमित बताएंगे कि इसे कहाँ से रेस्क्यू किया और क्या स्थितियाँ थीं, और एक कमाल की कहानी भी है दोस्तों। ओवर टू अमित।
जी बिल्कुल, इसे हमने बचेली के सुभाष नगर एरिया से निकाला और जैसे कि मैं मैंने आपको शुरू में बताया था कि इस सांप के लिए मुझे जो कॉल आया था वो मेरे बच्चों ने किया था। मेरे बच्चे।
और मैं बताना चाहूँगा साथियों आपको कि ये तीन स्टूडेंट्स हैं हमारे, इशिका प्रेमचंदानी, ऋषिका प्रेमचंदानी और प्रथमेश प्रेमचंदानी। ये वीडियोस देखते हैं और जैसे ही इन्होंने उस इस वाइपर को देखा एक होल में छुपते हुए, रोड क्रॉस करते हुए, तो उन्होंने तुरंत ही अमित को फ़ोन किया और बताया कि सर यहाँ पर एक Russell's Viper छुपा हुआ है। और चूंकि वो रहवासी एरिया था इसलिए तुरंत ही अमित पहुँचे और बच्चों ने बहुत ही बहादुरी का परिचय देते हुए उस सांप पर उस समय निगाह बना बनाए रखी और साथ ही साथ जो आसपास से राहगीर गुजर रहे थे उनको ये वार्निंग भी दी कि यहाँ पर एक वाइपर है, आप कृपया ध्यान से रहें। तो हमारा सैल्यूट है ऐसे बच्चों को जो प्रकृति के लिए सामने आते हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से काम करते हैं। कुछ लोग हमेशा हमसे ये पूछते हैं कि आपको सांपों को बचा के या ये काम करके क्या मिलता है, तो ये उन लोगों के लिए करारा जवाब है कि अगर आने वाली पीढ़ी को हम सचेत कर पाएँ सभी चीज़ों जो नेचर से जुड़ी चीज़ें हैं, चाहे वो सांप हो चाहे कोई भी अन्य जीव हो, अगर हम प्रकृति से जुड़ी चीज़ों से के बारे में उनको सचेत कर पाते हैं तो ये हमारे लिए इससे बड़ी उपलब्धि कुछ नहीं हो सकती। As a teacher, as a wildlife enthusiast, बहुत ही अच्छी बात है दोस्तों। इसके वेनम के बारे में हमने कई बार आपको बताया है कि हेमोटॉक्सिक वेनम होता है दोस्तों इसके वेनम ग्लैंड्स में, जो कि काफ़ी ज़्यादा लीथल होता है। बाइट मार्क, जो बाइट का लोकल एरिया होता है वहाँ पर तुरंत ही सूजन आने लगती है और काफ़ी ज़्यादा गंभीर इसकी बाइट हो सकती है। चलिए दोस्तों, अब इसको ज़्यादा परेशान ना करते हुए हम इसके रिलीज़ कर देते हैं और आप देखिएगा रिलीज़ करते समय किस तेज़ी के साथ ये भागेगा।